ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको मनचाहे जीवन साथी के साथ शादी के लिए एक अत्यंत सरल और आसान लेकिन शक्तिशाली महामंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ। यह महामंत्र दिखने में अत्यंत सरल है और इसका जाप करना बहुत ही आसान है, लेकिन इसमें प्रचंड शक्ति है, क्योंकि इस मंत्र से श्री राम और श्री कृष्ण को इन्वोक यानी कि आह्वान किया जाता है कि वह आपकी शादी होने के लिए आपकी मदद करें। इस मंत्र के जाप से मनपसंद या योग्य वधू या वर से शादी होने में मदद होती है और लव मैरिज या अरेंज मैरिज में होने वाली देरी या रुकावट या विरोध हट जाता है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अब मैं आपको मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। यह मंत्र प्रसिद्ध और लोकप्रिय हरे राम और हरे कृष्ण के महामंत्र पर है और उसके बारे में आप सबको पता ही होगा। इस मंत्र के जाप की शुरुआत आप दिन में या रात में किसी भी दिन से शुरू कर सकते हो। केवल मंत्र का जाप शुरू करने के लिए सिर्फ एक बार आपको हाथ जोड़कर प्रभु से प्रार्थना करनी होगी कि हे प्रभु, मैं इस मंत्र का जाप मनपसंद जीवन साथी पाने के लिए कर रहा हूँ या कर रही हूँ। या अगर शादी में रुकावट या देरी हो रही हो तो प्रार्थना करनी है कि रुकावट, देरी या विरोध दूर हो जाए। इसके बाद आप मंत्र का शाब्दिक या मानसिक जाप शुरू कर सकते हो। इस मंत्र का जाप करने के लिए कोई भी निर्धारित संख्या नहीं है और किसी भी पूजा विधि की आवश्यकता भी नहीं है।
अब मैं आपको यह महामंत्र बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। यह मंत्र मैंने हिंदी और अंग्रेज़ी में भी लिखा है। मंत्र इस प्रकार से है। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। फिर से सुनिए। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। आपको सब कुछ भूलकर इस मंत्र में खो जाना है। इस मंत्र के बारे में मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि यह मंत्र शादी के अलावा आपको हर काम में मदद करेगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि और आनंद आ जाएगा और आपको किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं होगी। मित्रों, यह एक महाशक्तिशाली महामंत्र है और किसी भी चीज़ के लिए संकल्प लेकर इस मंत्र का जाप आप शुरू कर सकते हो। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।